और भगवान ने खेली खेल में बिन प्रयास बाएं हास से ही अपना धनुस उठा लिया करेण बामेन सलीन मुद्ध्रतं सज्यम चक्रत्वा निमिशेण पश्यतां बामकर कंज से गोविन्दे ने जब धनुस उठाया तो देखने वाले दंग रहे गे जब तक आउके पले कचुपड़े तब तक नहीं आने प्रतिंचा चड़ाई और धनुस इतना भयंकर शब्द हुगा धनुस के तूटने का की धरती हिले गई कंस कांप गया ये क्या कवरकरी सरकार आपका धनुस आपके भांजे ने तोड़ दिया सुनते ही कंस को चकर आ गया और मन में विश्वास हो गया हमारी भी गारंटी खतम है वगवान परसुराम जी का दिया धनुस था उन्होंने साबधान किया था कि इस संसार में इस धनुस को कोई तोड़ नहीं अब तो उसे हर काली चीज में काला काला मुरिली वाला दीखने लग गया भगवान विस्राम घट पे जाके आराम से विस्राम किये राध वर परंतु कंस को तो नीद ही ना आब है विचारी की नीद उड़ गई सबेरा हुगा और भगवान पुनह दैया जी के साथ भगवान बोले भईया महावत हाती हटाओ हमें भीतर जाना है महावत ने नहीं सुना बलकि हासी में अंकुस मारके भगवान की और बढ़ा दिया प्रभू समझ गए ये लगता है हमारी लिए ही खड़े लपक करके भगवान ने उस हाथी के दोनों दांत पकड़े और इतना जोर का जटका मारा कि हाथी के दोनों दांत कनिया के हाथ आए गए दाओ जी बोले लाला एक इतकु भैंक दे और दोनों भईयाओं ने एक एक दांत हाथी का लंबा लंबा पकड़ा और जो ठुकाई पिटाई करी सो दो मिनिट में महराज गोविंदाए नमो नमा हाती महावत दोनों ही परलोग बासी होगे दाउजी बुले लाला दरवाजे पे खटबट भईया तो भीतर भी गडबड होगे चलो या हाती के दांते ये से भिन भिन भगवान के दर्शन की जिन के रही भावना जैसे जिन के रही भावना जैसे प्रभ मूरती तिन देखी तैसे प्रभ मूरती तिन देखी तैसे मल्लानाम सनरिन्णाम नरवरस्त्नीणाम स्मरो मूर्तिमान उपनाम स्वजनोसताम् शित्भुजाम् सास्तास्वपेत्रोशिश्व। मृत्युर भोजपते विराड विदुशाम् तत्वं परम्योगिनाम् विष्णीनाम् परदेवतेति विजतो रंगंगत साग्रजाम् इनके रही भाबना जैसी दिनके रही भाबना रही भाबना रही हाँ सारे रस भगवान में एक साथ प्रगड हो रहे हैं मला नाम असनी ये रोद्र रस है निरनाम नरवरह ये अद्वत रस है स्त्री नाम स्मरो मूर्तिमान ये स्रंगार रस है गोपा नाम स्वजनह ये हाश्य रस और सक्ख रस है असताम छित भुजाम सास्ता ये वीर रस है बगवान तो रसोबैई सहा सारे रस एक साथ भगवान के ज्रीङग में प्रकट हो रहे हैं इसलिए ये सारे रस एक साथ दरसाए अब इसकी अलग अलग व्याक्या विस्तार करने का समय नहीं है इसलिए केबल संगेत किया चाणूर ने भगवान को सभा में आके चुनोती दी हे नंद सुनू हे रामा भवन्तव भीर सम्मतव हम बच्चे हैं तो बच्चों से लड़ाएंगे तेरे जैसे पहाड जैसे पहलवान ते कौन लड़ेगो भाई चाणूर को लगा कि ये डर गया तो अटाहास करके बोला अरे बाते मत बना कनिया तू बच्चा नहीं है तू पहलवानों का भी बाप है भगवान बोले च्चोंरे तूने हमारी पहलवानी कव देखी हमारी तेरी पहली मुलाकात है तूने हमारी पहलवानी कव देखी चाणूर बोला के अभी अभी दरवाजे पर जब तुम घुज करके हाती से बढ़ गए तम मैंने देखा हजारों हाती के बलब शाली इस विशाल काईब को बले आपीड को तुमने खेली खेल करके उसको लुड़का दिया लील ये भियो लील ये भियो हतह खेली खेल के मार डाला लील ये भो इभ माने हाती खेली खेल में आपने इतने बिशालका हाथी को मार दिया इसलिए तुम बच्चे तो नहीं हो बाते मत बढ़ाओ छोटे छोटे स्रीदामा मदवंगल दोड़ के आएगे का नहीं है डर पीओ मत हम काई कुँ आएं तेरे संग में अपने आपकों अकेलो मत समझ होगी सो देखी जाएगी पूतना बारे हाथ जवगे दिखाए डार भगवान बली ये बात है तो फिर आजा मैदान में बद्वा परिकरम शोरी मांद दिया कमरे में पीता मर कून पड़े अखाडे में जो महराज चालू हो गई कुस्ती महराज पंजे से पंजे कस गई मल युद्ध बड़ा बिशाल प्रारम हुआ देवियों में चर्चा होने लगे हे भगवान देखो तो ये छोटे छोटे बच्चे इतने बड़े पहाडन जैसे पहलवानन ते विड़ गए और कोई मनावी ना करे सरासर अधरम है अत्याचार है बेहमानी है पबच्रसारसरवांगव मललव सैलेंद्रसन्यभव वचाति सुकुमार अंगव किशोरव नापत यववनव ये कोई जोड़ी है ये कोई कुस्ती है चलो बहन ऐसी अधारमिक सभा में नहीं रहना चाहिए उटके चल पड़ी कुछ बोली बहना ये देख भी में छोटे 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 छोड़ा लगें पर बड़े कमाल के हैं ने के बारे में बहुत कच्छू सुन रहा किये देखो कच्छू कमाल करके दिखाएंगे उदर कंस को जब बहुत देर होने लगी कि ये क्या हो रहा है उदर तो पहलवानी के दाव पेच चल रहे हैं कंस की धड़कन बढ़ रही चाणूर को तुरंद इसारा किया रहे चाणूर मार चाटा कर दे चकनाचूर चाणूर को आ गया जोट मालिक का इसारा पा करके घुमा करके एक मुका कनिया की छाती में मार दिया भगवान हसने लगे भगवान को तो मुका ऐसे लगा जैसे मतवाले हाती में काउने माला भैके मार दे होई अब हाती में माला मार ओ तो का ख़बर लगे भगवान को कैसे लगा माला हत इवत विपा नचलत तत प्रहारेन माला हत इवत विपा भगवान उसके प्रहार से बिल्कुल पिछलित नहीं हुगे जैसे हाथी में माला मारी होई और हसकर के बोले चोरे तेने मुक्का मार दियो मोकूं हमों को मुक्का मारो है तो एक छोटी सी चपत मेरी उचाखेले गुमा करके चाटा मारा और एक चाटे में चारो कोने चिते गरा चाडूर चकनाचूर हो के चटनी चाट गया बोल चांड उन मर्दन भगवाने की दर्ती चटाए दी महरा दर्ती पगड़ो कर दिया उदर दाउने देर न लगाई गुमा के एक मुष्टिका जमाई तो मुष्टिका सुरको भी एक मुष्टिका में परलोग पहुंचा दिया सल तो सल आए उन्हें भी परलोग पहुंचाए कूट नाम का देते आया तो दो मुखे में उसे भी कूट डाला बांकी के पहलवान अपनिया भी पतली गली से भागने लगे सेसा प्रदुत्र वह मल्ला सरवे प्राण परीव सबह सारे पहलवानों को प्राण बचाने की पड़ गए बगदन मच गई कंस के पहलवानों में आप कोई ना बचेगो वहिया इन शोरन थे फिर क्या था महाराज कंस तो पागल हो गया ये हाल देख करके चिलाने लग गया पकड़ लो इन दोनों बच्चों को जिंदा ना जाए आज मैं इनको अपने हाथ से मारूँगा इने ही मारूँगा इनके बाप को मारूँगा अपने बाप को भी मार डालूँगा प्रभू समझ गया इसका बैलेंस बिगड़ गया संतुलन खो दिया भगवान ने एक शलांग मारी कंस के सिंगहासन पर खड़े आये खड़े दिखाई गिरधारी कंस घबडाया भगवान ने तौड के चुटिया पकड़ के हिलाया मा देविकी के अपमान का इसमर्ण दिलाया एक धक्का लगाया धड़ाम से कंस गिरा धर्ती पर विश्व भार लेके भगवान गिर पड़े उसकी छाती पर खंस के गिरते ही गोविंदाए नमो नमा बोल कंस मर्दन भगवान की बसुदेव सुतम देवं कंस चाणूर मर्दनं देव की परमानंदं स्री कृष्टं बंदे जगद गुरुं कनहियां के हातों कंस का बद हुआ और आज से सारी सभा के बीच भगवान कृष्ट जगद गुरु स्री कृष्टं के उप में प्रतिष्ट गुरु भगवान की महमा के सामने सभी ने सिर जुका दिया भगवान बंधक बने होगे नाना उग्रशेन तथा पने माता पिता देव की वसुदेव तीनों को बंधन मुक्त कर दिये और ततकाल भगवान ने मतुरा का राजा महराज उग्रशेन को घुर्शित कर दिया नंद बाबा से एक कांत में मिलके बोले बाबा अब आप ब्रिंदावन पधारो कच्छु जिंबेवारी हमारे कंधे पर आगई है उनसे निवरत होकर पुनह ब्रिंदावन आओंगा आप प्रतिक्षा करिए समझा बो जाके ब्रिजवासियों के साथ बाबा बिदा किये और पूरियन असुर भिरनेत्रे सहगो पईर ब्रजम ययव ब्रिजवासियों के साथ असुर पुरुते नैनों से नंदवाबा बिदा हो लिए गरगाचार जी यदबंसे के पुरुहित हैं उन्होंने आके ततकाल श्चुम महुर्ते निकलवाया और कृष्ण बलराम दोनों भहियाओं का यग्यो पवीत करवाया गायत्रव भरतम आस्थितव गायत्री मंतरी की दीख्शन उपनयन किया और देव की वसुदेव को गरगाचार जी ने समझाया पुरुहित का मतलब है जो आगे आगे यजमान के हित का चिंतन करता हुगा चले वो पुरुहित बच्चों की चिंता मावाब को इतनी नहीं होती थी उस काल में जितना की कुल पुरोहित को होती थी इतना ध्यान रखते थे अपनी यजमान का इसलिए उनका बड़ा सन्मान था गरगाचर जी ने का देखो मैं जानता हूँ बस देव तुम्हें तुम्हारी बच्चे बहुत बरसों के बाद इतना कष्ट सहने के बाद मिले हैं तुम्हारे सुख के दिन अब आ गए हैं कश्ट के दिन बीत गए हैं तो हर माता पिता बरुसवाद इतने कश्ट पाके अपने बच्चों को गले लगावे तो फिर उनको छोड़ना नहीं चाहता किन तो तो मैं छोड़ना पड़ेगा किसके लिए बोले अभी ये लिए माखन मिस्री खाके गईयां चराएं पड़े लेके कुछ नहीं है इनकी पड़ाई लिखाई पर ध्यान दो बच्चे हैं पड़ाई की एक उम्र होती है जिस उम्र के निकल जाने के बाद के बार हाती मीड़ते रह जाओ फिर जिंदगी में यद जीवन के चार चरण कर दिये जाएं पचीस पचीस के सो साल का जीवन मान लें प्रारम के पचीस वर्स विद्या ध्यन के हैं पचीस वर्स की उम्र तक जो पालिया विए सो पालिया उसके बाद तो पर सोचते ही रहो फिर कुछ नहीं पढ़ लिख पाओ गए समय खतम इसलिए अभी तो ये ग्यारा साल के बच्चे हैं इनकी पढ़ाई पर ध्यान दो अभी ये पढ़े लिखे नहीं है माकन मिज्री गाये हैं गईयां चराये हैं अच्छा तो कहां भेजना पढ़ेगा महाकाल की नगरी उज्जेन में भेज़ दो इसमय सबसे जोड़दार कुलपती और महान विद्वान सरी सांधी पनी मुनी महराज हैं जो उज्जेन में बहुत सुंदर गुर्कुल चला रहे है उज्जेन दूर है भाई मतुड़ा से फिर भी गरगाचार कुल गुरु हैं उनकी आग्या का पालन किया और नचाहते हुए भी देव की वसुदेव जी ने दोनों बच्चों को महाकाल की नगरी उज्जेन भेज दिये भगवान अबंतिकापुरी गए और सांधी पनी महाराज के असानिध्य में गुरुकुल में समस्त सास्तनों का समस्त विद्याओं का द्यन किया गुरु दक्षणा के रूप में गुरु देव का मरा हुआ बालक जो समुद्र में डूब गया था उस बालक को यह मराज के घर जा करके वहां से मांग करके जिन्दा करके लाए और गुरु दक्षना के रूप में मरा हुआ बेटा जिन्दा करके गुरु माता की गोदी में बैठा दिया ओल भक्तवत्सल भगवाने की बताओ जिन्दा मरा हुआ बेटा बेटा जिन्दा करके कोई ला सकता है भगवान के लाबा कृष्णा अबतार में भगवान ने अपनी भगवत्ता पूरी तरह प्रतिष्ठित कर दी के देखो भगवान करतुम अकरतुम अन्यता करतुम समर्त हैं असंभव को संभव कर सकते हैं इसलिए कृष्णस्तु भगवान स्वयम परिपूरा बतार भगवान कृष्ण का है सब कुछ कर सकते है मतुरा बापिस आये पढ़ लिख करके पर ब्रजबासियों की जब बहुत याद सताई तो भगवान ने उद्धभ जी को एक दिन समझा बुजा करके ब्रंदावन में बेज दिया के भईया तुम बड़े विद्धवान हो ब्रस्पती के चेला हो प्रकांड पंडित हो हाई मेरे ब्रजबासियन कूँ कचू ग्यान देयाओ पढ़ समझायाओ बिचारे मेरी याद में बहुत परिशान है रहे होंगे रो रहे होंगे जो आगिया सरकार ओ धबजी आये मन में सोचते जा रहे हैं रस्ते में के देखो मेरे जैसे महान पंडित को विद्धवान को वेद वेद आदन वे निशनात और भेजा है उन गवारियन कूँ समझावे अंगूटा चाप पढ़े लेके कचू है ना है और जम मैं तत्वमसे प्रज्ञानम ब्रम्हा अहमात्मा ब्रम्हा सोहम ये सब महावाक्यों की चर्चा जहत अजहत लक्षणा विंजना के द्वारा परिभाशित करूँगा तो मेरी भासा को समझेगा कौन मैं अपनी भासा को कितना सरल बनाओगा क्योंकि विद्वान की भासा को समझना पड़ा मुस्किले अभी स्री पुरी पीठा धीस्वर संक्राचार जी महराज निश्टा नन जी महराज जब एक बार कुम्हकी का था मैं पधारे जब आसीर बचन देने के लिए कहा तो ऐसा जटिर बोले महराज कि सुनके तो हमारी खोपड़ी गरम हो गई जब वो बोल चुके तो हमने जनता से बूचा कि भाई इमानदारी से बताना कितना प्रसत आप समझ पाए जब समझने में हमारी खोपड़ी गरम हो गई तो जनता कितनी समझ पाई हो गई तो सब ने हाथ इला दी हमारे कच्छू पल लेना पड़ी तो हमने फिर प्रार्तना करी अब यहां के बाद कल और परसों हमारी जनम भूमी ग्वालियर में संक्राचार जी का कारक्रम एक धर्म सवा के रूप में रखा गया है दास नहीं निवेदन किया कि महाराज कभी हमारे घर जनम भूमी पे पधारो आप जैसे महापुरसों का आचारियों का असीरवाद छेत्रवासियों को मिले तो स्विकृति मिल गई तो कल और परसों हमारे कच्छा संपन करने के बाद तुरंत प्रस्थान करेंगे और दो दिन हमारे ग्वालियर संभाग में हमारी जन भूमी भितरवार में दो दिन का आयोजन रखा है तो मैंने निवेदन किया बोल महराज जब महाकुमब और तीर्थों में आपके सुरोताओं को समझने में दिक्कत होती है तो ग्राम मीन अंचल के लोग क्या समझ पाएंगे तो ऐसी कृपा करना मारा थोड़ी भासा से नीचे अपनी क्योकिता से थोड़ा नीचे उतर करके समझाओगे तो कछू पले पड़ेगी नहीं तो काओ या कछू समझ में आवे बारी ना है तो बोले चिंता मत करो हम तो सुरोता देख करके बोलते हैं पर क्या करें हमारा पद है संकराचार का तो हमें पहले अपनी गर्मा की अनुसार तो बोलना ही पड़ेगा हम नीचे भी उतने तो एक सीमा है एक सीमा तक ही नीचे उतर सकते हैं, जादा नीचे नहीं उतर सकते हमां, हम बोलेंगे तो अपने पद के अनरूप, अपनी गर्मा के अनरूप ही बोलेंगे, परचिंता मत करो हम ध्यान रखेंगे, बोलो रादेरा देर, तो कहने का मतलब यह है, कि एक विद्वान कितना भी स सरल बनने का प्रियास करें, फिर भी सरलता की एक सीमा होती है, अब वो जब सबसे ज़्यादा सरल बनेगा, तब हमको कुछ साइद पल ले पड़े, तो उद्वजी भी सोच रहे हैं, हम रहस्पती के चेला, इतने बड़े विद्वान, अब हम गौरियन कूं समझाएवे ज पर जब ब्रिंदावन में आए, और जो नंद बाबा के गले लगे, नंद अपनीत परिस्वज्य, वासुदेव धियार चयत, उद्वजी को साक्षात कृष्ण मान करके, नंद बाबा ने जब हिर्दय से लगाया, तो परम वैश्ण, वो परम भागबत, परम कृष्ण प् नंद बाबा के हिर्दय से लग करके ही, उद्धब जी रौमांचित हो गए, आनंदित हो गए, और नंद भवन में रात भर जो कृष्ण चरचा चली, उसमें पुलकित हो गए उद्धब जी महराजी, उद्धब जी नंद बाबा को समझाने का बहुत प्रयास की है, न माता ना पिता तस्य, ना भारिया न सुतादया, नात्मियो न परस्चाबी, न देहो जन्मे बचे, बाबा बुरा मत्मानियो, जाए आप अपनो कनहिया समझो अपनो लाला समझो वो काउ को लाला ना यै, बाब को को कुई मीयवाप ना यै. अरे वो तो साक्षात निर्कुन निराकार निरी है निर्वेसेस निरुपादिक परब्रह्म परमात्मा ही है जो कनकन में घट घट में सरवत्र इसा वाश्यमिदं सरवं यत किंज जगत त्याम जगत सरवत्र उसकी सक्ता विद्यमान है व्यापक है व्यापक होने के नाती ही वह ब्रह्म कहलाता है नंदवाबाह जोड़के बहिया बहिया उद्धव तू बड़ो विद्धवान है तेरी बात है मेरी बुद्धी में ना बैठे तू भगवान कहे भाई मैंने थोड़ो बहुत सत्संक की हो यह मैंने तो ऐसी सुन रा किये उद्धव के भगवान को ध्यान करवे से भगवान की कृपा से सारे बंधन खुल जाएं भव बंधन मिट जाएं आवागमन छूट जाएं और जाकूं तू भगवान बतावे वाका नहीं आके बंधन तो मैंने खुले जासुदा ने उखल में बांध दियो तो खड़ो खड़ो रोतो रहो मैंने वाकूं मुक्तिद ही तो ऐसी बंधो खड़ो रहतो अब अब कैसे कह दूँ कि भगवान है जाकि नाम से इतने बड़े-बंधन खुल जाएं वाको बंधन मैं को लो और तू कह कि वो बगवान है इस्तिती ऐसी है जैसे कोई प्यासा पानी की बूंद को तरस है भी आजरा पानी देना प्यास में मूझ सुखरा है सीग्र जल नहीं मिला तो मर जाएंगे प्राण निकल जाएंगे और अत्यंत प्यासे व्यक्ति के पास कोई सज्जन आ करके पानी का प्रवचन सुनाने लगे पानी का ज्यान देने लगे पानी कहा नहीं है बाबा यह सारी धरती पानी में तो है जहां खोदो वहीं पानी है अरे भीतर की छोड़ो उपर की देखो उपर की मेघ मंडलों में ब इस सरीरमें नीचे पानी ऊह सरी धुल में नीचे पानी उपर पानी सारी धरती पानी इस तो प्रतिवी में यह प्रत्वी तत्यु से ज्याद हम गोग को कि अगले है तो प्रबचन गलत तो नहीं मैं बात बिल्कुल सही है पर इस पानी का प्रवचन सुनकर पानी का ज्यान हो जाने से क्या प्यासा प्रसंद हो जाएगा कभी नहीं हो सकता वहाँ जोड़के एक ही बात कहेगा भहिया यह पानी का प्रवचन मत दो मुझे पानी दो क्योंकि पानी पीके ही प्यास बुझेगी पानी का ग्यान होने से नहीं उसी प्रकार नंद बाबा कहते हैं मेरा कन्हिया मुझे दो और उधभ जी कन्हिया का ग्यान दे रहे है अब रिजबासी कह रहे हैं कि अखिया हरी दरसन की प्यासी आँखों में तो दर्सन की प्यास है और आँखों के दर्सन की प्यास कनहिया के दर्सन से बुझेगी कनहिया का ग्यान हो जाने से नहीं और उद्धब जी ग्यान दे रहे है ग्यान अपने इस्तान पर सही है गलत नहीं वो धब जी के ग्यान की वो पेक्षा नहीं की जा सकते पर इस्तिती केवल ग्यान हो जाने से गाड़ी नहीं चलेगी आपकी गाड़ी पंचर हो गई हवा निकल गई किसी ने निकाल दी अब आपने कहा कि अरे गाड़ी की हवा निकल गई क्या करे किसी से पूछ न समझो तुमें मैं यह पता नहीं हवा कहा मिलेगी अबो के बड़े ना समझो उत्मे çalış है यह पता नहीं हवा कहा मिलेगी अरे ऐसी कुन सी जगह है जह हवा नहों हवा के मैं लिए न कुई जिंदा रह सकता है क्या अब वो प्रवच्चन दे तो गाड़ी चलेगी बात तो वो सही कह रहा है कि हवा सब जगए है पर इस हवा से गाड़ी तो नहीं चल सकती न दूसरे ने सुना तो बुला इदर आओ इनको कुछ नहीं मालूम हम बताते हैं तुम बताओ वो इदर उदर हवा मत देखो हवा तुमारी भीतर है तो उसकी भी बात सही है बाहर शोड़ो तुम अपने भीतर देखो अपने भीतर भी हवा है बायू तर तुम भी तो सरीर में है तो बात बिलकुल सही है हवा भीतर भी है बाहर भी है सरवत्र हवा समाई हुई है पर इस हवा से गाड़ी तो नहीं चलने वाली ना हमें हवा तो वो चाहिए जो यंत्रमार्ग के माध्यम से पाइपलाइन से होकर करके हमारी गाड़ी के पईया में घुसे जब गाड़ी के पईया में हवा घुसेगी तब गाड़ी आगे चलेगी इस हवा से गाड़ी चलने वाली नहीं है इसलिए ब्रजवासियों का जो आनंद है वो सगुण साकार सरी राधवल्लव कृष्णल के रूप में है अब उनकी गाड़ी ब्रजवासियों की प्रेम की गाड़ी तो राधवलल्लल के दरसन से ही चलेगी वो निर्गुण निराकार व्यापक ब्रभम तक्त्त्तों से उनकी गाड़ी चलने वाली नहीं है निर्गुण कौन देशको बासी वो निर्गुण ब्रभम से ब्रजवासियों को कोई लैना देना थै छे महिने तक बरिज में बास किये ओधभ जी महाराज ओबास कतचन मासां और वो जब बरिज गोपियों के प्रेम का दर्सन किया कि एक बहुरा किसूरी जी के स्री चरणों पर बैठ गया तो किसूरी जी सहथ सारी गोपिया बहुरे से बातें करने लगी ब्रमर गीता वोह रही है मधूप कितभ बंधो मास प्रशांगरी सफ है मधूप कितभ बंधो मास प्रशांगरी सफ न्या कुछ विलोलित माला कूंकूमस मसरु भेना उच्वे लुलते वाला कुंकु मस्मसु मेर्णा बहत मदपतिस्तन मान नीनां प्रशादं बहत मदपतिस्तन मान नीनां प्रशादं यदु सदसि विडंव्यं यस्यदो तस्त्वमेत्रक। काचित मधुकरम द्रिष्ट्वा एक मधुकर को ही देख करके गोपियां कनहियां का उसे दूत मान करके बहुत सुंद्रे हगीत गाई हैं काचित के अर्थ आचारियों ने बहुत सुंदर-सुंदर विबिल किये हैं काचित कौन के प्रेमात्म के सुखे के प्रेमात्म के सुखे चित ग्यानम यश्या सा काचित कम नाम सुख का भी है तो जो परम सुख है कौन सा सुख है प्रेमात्मक सुख है प्रेम किसको कहते हैं राधारानी को और कुछ आवे या ना आवे पर प्रेम करना आता है प्रेम क्या होता है ये राधारानी जानती है लावकिक व्यभारिक दृष्टी से तो अनपढ़ है उद्धब जी भी उन्हें अनपढ़ मान की आई थे पर और कुछ जाने ना जाने पड़ी लिखी हो या ना हो पर अन्तु प्रेम क्या होता है प्रेमात्मक सुख क्या होता है ये किसोरी जी को भली भात विदित है तो के प्रेमात्मके सुखे चित ज्ञानम यस्या चित माने ज्ञान प्रेम सुख का प्रेमात्मक प्रेम का स्वरूप क्या है यह ज्ञान जिसे भली भात हों ऐसी भगवती वर्शभानुनन्नी राधारा नहीं है काचित या कम कृष्णम आसमंता चिडोती कम नाम कृष्ण का है और भगवान कृष्ण को ही जिनों ने अपना जीवन धन सरवस्व चुन लिया हो और चुन करके अपने हिर्दे में सदा सरवदा के लिए विराजमान कर लिया हो वो भगवती वर्शभानुनननी है काचित कम कृष्णम आसमंता चुनोती रदयंगम करोती इती काचित वर्शभानुननननी स्री राधा ऐसे काचित सब्द के बहुत सुन्दर सुन्दर आचारियों ने स्री राधा परक अर्थ की हैं क्योंकि वर्शभानुननननी राधा रानी का नाम खुल करके तो सुखदेब जी लेते ही नहीं तो किसी न किसी माध्यम से शब्दों में छुपा करके राधारानी काई स्मरण करते हैं तो काचित मध कुरम रिष्टवा तो इस प्रकार से बहुत सुंदर सुंदर भावों से ब्रजवामा उने यहाँ भ्रमर गीत गाया है और इस गीत को सुन सुन करके उद्धब जी प्रेम क्या होता है ये जान गए उधो सुधो भे चलो सुन गो पिन के बूर क्यान बजाई डुग डुगी और प्रेम बजायो ग्यान की डुग डुगी बजायो